वीके न्यूज राश्ट्र के नाम माइक पर चिलाकर ही खतम हो जाएगा जिहां मुस्लिम संगठन ने हरिद्वार धर्म संसत के विरोत में एक कारिकरम का एलान किया जिसमें बड़ी संख्या में लोग इकठा होंगे मुस्लिम संगठनों ने कहा है कि हम शांती के लिए मरने को भी तयार है एलान में ये भी कहा गया है कि अब हर शुक्रवार को मतलब हर जुमे के नमाज के बाद कई हजार मुस्लिम अपनी जान देंगे मतलब कुर्बानी देंगे वहीं मुस्लिम संगठन इतिहाद ये मिल्लत परिशत के संस्थापक ने उत्तरपरदेश के मुसल्मानों से आगरे किया है कि वह शुक्रवार को सामुहिक बरिदान के लिए बड़ी संख्या में मैदान में कठा हूँ प्रेस कॉन्फेंस करते हैं मुस्लिम उलेमा तौकीर रजा खान ने कहा है कि मुस्लिम समुदाय ने पहले भी इस तरह की घटनाओ पर आपत्ति जताई थी लेकिन वर्तमान सरकार कुछ भी सुनने को तयार नहीं थी मतलब साफ है कि यहाँ पर इनको हरिद्वार में होई धर्म तर्थ से इतनी चिड हो गई या फिर कहें इतने डर गएं कि यह अब मरने को तयार हो गए है यहाँ पर खुद से मरने को कहरें कहरें हम आवन शान्ती के लिए हम कुछ भी कर लेंगे लेकिन हमें पता है अरतवार के धर्म संस्ट पे क्या हुए तर ना पिर वहाँ पर कट्रपन थी, किसी ने बयान दिया ना किसी हिंद्वों को उकसा आएकि हमा सरी वितनी बात चीत हुई कि जो भी भी रहा है उसके बारे बात चीत की गई थी लेकिन जिस तरीके से इनको मिर्ची इतनी तखडी मिर्ची लगी या फिर आप कह सकते हैं कि ये डर गे हैं और मैदान को उतर गे हैं और खुद कहTr zoomayi की नमाज के बार हम अपना बनिदान देगे लेकिन देखने वाली बात होगी कि इनकी बाते सिर्फ हवास रह जाती है या फिर ऐसा ये करते भी है अब आपकी क्या रहा है इस पूरी खबर को लेकर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताई और असी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे है वीके न्यूस राश्ट के नाब